Shahrukh khan, Akshay Kumar और टाइगर श्रॉफ के बीच में एक बड़ा क्लैश देखने को मिलेगा दोस्तों। क्यों और कैसे, चलिए ये बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो लो जी, आज एक बड़ी मूवी की अनाउंसमेंट हुई। मूवी है Shahrukh khan की, मूवी का नाम है Dunki. जी हाँ, और यहाँ पर <laughs> राजकुमार हिरानी और Shahrukh khan की ये पहली फिल्म रहने वाली है साथ में। लेकिन ये फिल्म अकेली नहीं है जो 22 दिसंबर 2023 में रिलीज होगी। इसके साथ साथ एक और फिल्म 22 दिसंबर 2023 में रिलीज होगी दोस्तों, जिसकी चर्चा काफी दिनों से बनी हुई है इस फिल्म से भी पहले, क्योंकि इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो आज ही हुई है। जिस फिल्म का नाम है Bade Miyan Chote Miyan, और इस फिल्म में आपको देखने को मिलेंगे अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ। काफी चर्चा में ये फिल्म बनी रही दोस्तों। ये हम पुरानी फिल्म भी देख चुके हैं जिसमें अमिताभ बच्चन और गोविंदा है, वो भी बहुत ही ज्यादा फनी, मतलब बड़ा मजा आया था लोगों को, आज भी नहीं भूली वो फिल्म। तो अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की Bade Miyan Chote Miyan का भी लोगों को इंतजार है। और अब राजकुमार हिरानी और Shahrukh khan की ये फिल्म, इसका भी Shahrukh khan के फैंस को इंतजार है। तो एक बड़ा क्लैश हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि दिसंबर 22 ही दोनों की रिलीज डेट बताई जा रही है 2023 में। तो अभी तो इन फिल्मों पर काम चल रहा है दोस्तों, काम शुरू हो जाएगा, शूटिंग होगी, बहुत सारी चीजें रहेगी। उसके बाद फाइनली, ऐसा नहीं है कि ये एक फाइनल रिलीज डेट है, मतलब ये है कि तब तक ये फिल्में तैयार हो जाएंगी। अभी फाइनल क्या रिलीज डेट होने वाली है वो तो हमें बाद में पता चलेगा, क्योंकि डेट आगे पीछे भी होती रहती है। लेकिन अभी के हिसाब से अगर ऐसा होता है, दोनों एक साथ रिलीज होती है, तो बड़ा क्लैश होगा। आपको क्या है कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।